जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के brahmastra सीरीज में आज हम उष्मा एवं उष्मागतिकी के बारे में बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि Bpsc दरोगा एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का क्वेश्चन पूछा जाता है और एग्जाम के दृष्टिकोण से ये कितना महत्वपूर्ण है, इनके बारे में भी आपको बताने वाले हैं। यदि आप अभी तक हमारे चैनल के पे नहीं जुड़े हैं तो आप सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल का बटन भी दबाएं और अभी तक आप अपने इसके साथ ही लाइक कीजिए, अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, यदि अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक भी कीजिए, और लेकिन कुछ ना कुछ करते रहिए जिससे कि एक अलग एक खुशी मिलता है, हमें भी खुशी मिलता है कि नहीं जो पढ़ने वाला है वो पढ़ रहा है, सामने में एक्टिव होकर पढ़ रहा है। साथ ही आप अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलें जिससे कि इस वीडियो का सभी को लाभ मिल सके। चलिए हम क्या करते हैं, देर ना करते हुए टॉपिक को प्रारंभ करते हैं। उष्मागतिकी में आप सबसे पहले देखिए कि पढ़ना क्या पड़ता है। सबसे पहले ये समझिए कि उष्मा क्या होता है। तो उष्मा तो आपको पता है कि जिससे heat पैदा हो, कोई भी चीज़ heat, एक heat होता है। अब उष्मा के जो होता है सब माध्यम में अलग-अलग चाल होता है। जैसे कि उष्मा लो ठोस में, ठोस में जो संचरण करते हैं तो उसे चलन कहते हैं। यदि वो द्रव में करे तो उसे संवहन कहते हैं, और यदि वो निर्वात में करे तो उसे विकिरण कहते हैं। जैसे कि सूरज की प्रकाश क्या होता है, सूरज की प्रकाश से जो उष्मा आता है वो विकिरण के माध्यम से क्या होता है, पृथ्वी तक आता है। तो ये तो थोड़ा टाइप प्रकार समझ गए। यदि इस सब के बारे में डिटेल से पढ़ना है तो मेरा एक्सप्लेनेशन वीडियो आप जरूर देखिए। चलिए हम आज ये समझाते हैं कि आपको एग्जाम में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको पढ़ना है। इसका इंपॉर्टेंट टॉपिक ये समझ, ये तो समझे ही, साथ में आप ये समझिए कि उष्मा के जो नापने की जो स्केल है वो फ़ारेनहाइट, सेल्सियस, केल्विन, जो भी फ़ारेनहाइट उसे चेंज कैसे करें। जैसे 37 डिग्री को फ़ारेनहाइट में कित-, कितना फ़ारेनहाइट होगा या कितना डिग्री स-, अ, केल्विन में कितना मान होगा, तो आपको केल्विन में चेंज करने वाले जो फार्मूला है, फार्मूला याद होना चाहिए और याद वो आप कैसे चेंज कर रहे हैं वो तरीका भी आपको पता होना चाहिए। अब ये समझिए कि ताप परिवर्तन कैसे होता है और उसका क्या प्रभाव पड़ता है। यहाँ से वो क्वेश्चन आता है, जैसे कि संघनन, संवहन, जब 30 डिग्री पे टेम्परेचर पे गर्म करते हैं तो क्या होता है, 100 डिग्री पे करते हैं तो क्या होता है, मतलब आपका टेम्परेचर का जितना भी जो स्केल है वो आप देखिए। इसके बाद टेम्परेचर का अनुप्रयोग देखिए कि कोई भी टेम्परेचर का, का उपयोग क्या है हमारे लाइफ में, व्यवहारिक लाइफ में क्या अनुप्रयोग है। ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछता है पीसीएस या अदर कंपटीशन, वो तो या तो स्केल से पूछता है या नहीं तो ये उपयोग से पूछता है। कोई भी एग्जाम इसी तरीका से पूछता है, या तो उपयोग से पूछता है या स्केल से पूछता है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए आपके जो उष्मा एवं उष्मागतिकी को पढ़िए। ये कभी क्वेश्चन आता है तो कभी नहीं आता, इसमें कोई फिक्स नहीं है ये क्वेश्चन आएगा ही या नहीं आएगा। तो ऐसा नहीं है कि आपको इसको छोड़ देना है, क्योंकि हर एक कंपटीशन में कभी आता है तो कभी नहीं आता। Bpsc का भी यही हाल है, कभी आता है कभी नहीं आता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको ये नहीं पढ़ना है, क्योंकि इसको भी पढ़ना है जिससे कि आपकी पढ़ाई बेहतर हो सके। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो चलिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।